नमस्कार दोस्तों, आज की हमारी किताब का नाम है happy ever after by Paul Dolan. हमारे ज़्यादातर बिलीफ्स यानी मान्यताएँ लोगों के द्वारा बनती हैं, जैसे जवान होने पर शादी करना, बच्चे पैदा करना और घर बसाना, ये सब कंपलसरी है। ऐसे हम में से ज़्यादातर लोग समझते हैं, मानते हैं। ये और इसी तरह के सोशल प्रेशर यानी सामाजिक दबाव के कारण हम कई बार ना चाहते हुए भी गलत डिसीजंस ले लेते हैं और फिर दुखी रहते हैं, क्योंकि वो निर्णय हमारे मन के नहीं बल्कि औरों के कहने पर हमने लिए हुए हैं। हमें जो चाहिए उसे हम कैसे हासिल करें, इस सामाजिक दबाव से ऊपर उठकर हम अपने पसंद की चॉइसेस कैसे करें और अपनी ज़िंदगी को अपने लिए कैसे जिए, इन सारे सवालों के जवाब पॉल इस किताब में हमें बताते हैं। जब हम इस सोशल प्रेशर से परे जाकर दुनिया को देखने की कोशिश करते हैं तो हमें पता चलता है कि ज़रूरी नहीं कि सारे शादीशुदा लोग खुश हो और सारे अकेले रहने वाले लोग ना खुश हो। इसका उल्टा भी कई बार दिखाई देता है। ज़्यादातर ये देखा गया है कि कंपनी के सीईओ से ज़्यादा उनके सेक्रेटरी खुशी की ज़िंदगी जीते हैं। हमें हमेशा लगता है कि हमारे पास फ्री विल ही नहीं है। पॉल का कहना है कि पैसा खुशियां नहीं खरीद सकता। कई बार हमें ऐसा लगता है कि पैसा हो तो हम सारी खुशियां खरीद सकते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। इसीलिए दुनिया में अमीर या पैसे वाले लोग भी दुखी दिखाई देते हैं। अमेरिका में एक रिसर्च से ये पता चला कि ज़्यादातर लोगों को लगता है कि पैसे के बढ़ने से खुशियां भी बढ़ती है, लेकिन ये सिर्फ एक लेवल तक ही सही है। जब एक बार इंसान पैसों की उस ऊंचाई को पा लेता है तो उसे पता चलता है कि अब पैसा मुझे कोई खुशी नहीं दे रहा। उल्टा पैसों को संभालना और उसे बढ़ाने की चिंताएं करना ही बढ़ जाती है। इसीलिए पॉल का कहना है कि हमें अपने लक्ष्य को सिर्फ और ज़्यादा पैसे रखने के बजाय सारी ज़रूरतें हमारी पूरी हो उतने ही पैसे का लक्ष्य रखना ज़रूरी है, क्योंकि दुनिया की सारी यानी जो लिमिटेड मर्यादित चीज़ें हैं वो हमें सिर्फ लिमिटेड हैप्पीनेस यानी मर्यादित खुशी ही दे सकती है। इसीलिए हमें ये तय करना ज़रूरी है कि मुझे खुश रहने के लिए कितने पैसे चाहिए। मैंने prosperity is my birth right के वीडियो में ये अच्छे से एक्सप्लेन किया है, जिसके लिंक मैं नीचे दे रही हूँ। इससे हम उस हर चीज़ के लिए कृतज्ञता यानी ग्रेटिट्यूड जताते हैं और अपने आप को ज़्यादा खुशी दे पाते हैं। दूसरी बात ये भी है कि कई बार हम हमें क्या चाहिए इसे औरों की तुलना करके डिसाइड करते हैं। जैसे कि हमारे पड़ोसी ने कोई नई कार ली तो हम भी उसे लेना चाहते हैं, बिना ये सोचे कि क्या सच में मुझे इसकी ज़रूरत है। हम हमारे दोस्त रिश्तेदारों से भी कंपटीशन करते रहते हैं, बिना ये सोचे कि सच में मुझे इन चीज़ों की ज़रूरत है भी या नहीं। और इसी वजह से हम खुद को अनहैप्पी यानी दुखी बनाते रहते हैं और सोचते हैं कि सभी खुश हैं फिर मैं क्यों नहीं।
2007 में बॉब फ्रैंक ने एक सर्वे किया था, जिससे उन्हें पता चला कि ज़्यादातर लोग अपने जैसे या अपनों से कम अमीर लोगों के आसपास रहने से खुश होते हैं। लेकिन अगर उनके आसपास उनसे ज़्यादा अमीर लोग रहते हैं तो वे अपने आप को दुखी महसूस करते हैं। मतलब हम हमारे जैसे या हमसे कम वाले लोगों के साथ ही खुशी से रह पाते हैं। लेकिन ये भी एक तरह से तुलना यानी कंपैरिजन है, जो कि हमारी खुशी को दुख में बदल देती है। दूसरी बात वो कहते हैं कि, कि सफलता का मतलब खुशी नहीं होता, क्योंकि ज़्यादातर वक्त हम हमारे माँ बाप, दोस्त, रिश्तेदार, आसपास के लोग जो भी कहते हैं ना, उससे ही जी जान से करने में लग जाते हैं और उसमें सफल होते हैं, जबकि हमें चाहे उस बात को करने में या सफल होने में कोई खुशी नहीं मिलती। इसीलिए ज़रूरी नहीं है कि जैसे हर अमीर व्यक्ति खुश नहीं होता, वैसे हर सफल व्यक्ति भी खुश नहीं हो सकता या खुश हो ये ज़रूरी नहीं है। मतलब अमीरी, सफलता कोई खुशी को पाने के लक्ष्य नहीं हो सकता। जैसे ज़्यादा तनख्वाह देने वाली नौकरी ज़रूरी नहीं कि खुशी भी दे। वो कहते हैं कि अमेरिकन सर्वे के मुताबिक 21 से 30 घंटे काम करने वाले लोग इससे ज़्यादा काम करने वाले एक हफ्ते में इससे ज़्यादा काम करने वाले लोगों से ज़्यादा खुश होते हैं। मतलब पैसे और सफलता दोनों के बारे में जस्ट इनफ यानी मेरे लिए जितना काफ़ी है उतना ही चाहिए, यही सही अप्रोच है। और ज़्यादा की इच्छा हमें सिर्फ और सिर्फ दुख या निराशा ही दे सकती है। और एक बात यह है कि ज़्यादातर लोगों की गलत फहमी होती है कि शादी करने से ज़िंदगी में खुशी आ जाती है, जबकि शुरुआत के कुछ दिन छोड़ो तो बाद में शादी ज़्यादातर लोगों के लिए एक बोझ बन जाती है। मतलब जिन बातों को लोग खुशी का कारण समझते हैं वो असल में जैसे पैसे, सफलता, शादी जरूरी नहीं कि हमें खुशी ही दे। इसीलिए पॉल कहते हैं कि इस सत्य को जानने के बाद जो भी सिंगल है उन्हें नाराज या नाखुश होने की जरूरत नहीं है या अपने आप को कम समझने की भी कोई जरूरत नहीं है। और उसी के साथ साथ जो सिंगल ही रहना चाहते हैं, जिन्हें शादी नहीं करनी है, तो उन्हें शादी के लिए प्रेशराइज करने की यानी दबाव डालने की भी जरूरत नहीं है, क्योंकि शादी खुशी देती है ये मिथ यानी सिर्फ कहने की बात है या समाज की मान्यता है, लेकिन असलियत कुछ और ही है। पॉल एक बहुत ही धी ढीठ बात यानी बोल्ड स्टेटमेंट करते हैं कि एक से ज्यादा रिश्तों में होना कोई बुरी बात नहीं है। ये तो हमारे कल्चर में, समाज में हमें दबाव में रखने के लिए बनाया गया एक ढकोसला है, जबकि एक ही इंसान के साथ जिंदगी भर वफादारी निभाते हुए दूसरे की ओर देखना भी नहीं है, ये बिल्कुल अप्राकृतिक और तकलीफ देह बात है, ऐसा पॉल का कहना है। और इसीलिए जब भी कोई किसी की ओर आकर्षित होता है तो उसे समाज गलत नजरों से देखने लगता है।
उसके नीयत पर शक करने लगता है और ये बातें जिंदगी में ढेर सारी नाखुशी या दुख लेकर आती है। हम में से करीबन हर कोई इस समस्या से गुजर चुका है। हम चाहकर भी अपने पार्टनर के सिवा कोई और, फिर चाहे वो हमारे मानसिक, भावनिक, बौद्धिक स्तर पर ही जुड़ने की बात हो, पर समाज उसे गलत ही मानता है और ये समाज की मान्यता हम सबके दिल में भी डर और दुख पैदा कर देती है। इसीलिए पॉल का कहना है कि घुट घुट कर अनचाहे पार्टनर के साथ जीते रहने के बजाय अगर हम मन चाहे पार्टनर के साथ जीना चाहते हैं तो हमें ये सारी बेवफाई वाली गलत मान्यताओं को मन से निकाल देना बहुत जरूरी है। समाज का डर हटा देना बहुत जरूरी है। अगली बात वो कहते हैं कि ज्यादातर लोगों के लिए पेरेंट्स बनना खुशी के बजाय तनाव का ही कारण बन जाता है। ये बात तो सही है कि बच्चे का जन्म खुशी देता है, लेकिन उसको बड़ा करने में बहुत सी परेशानियां माँ-बाप को झेलनी पड़ती है। लेकिन समाज में अगर कोई कपल बिना बच्चों के रहकर अपने काम में प्रगति करना चाहे तो उन्हें कई बातें सुनाई जाती है, उन्हें सेल्फिश यानी स्वार्थी भी समझा जाता है और इससे भी ज्यादातर औरतों को ही ज्यादा कोसा जाता है, भला बुरा कहा जाता है। उनके करियर प्रगति कोई ज्यादा मायने नहीं रखती है अगर उनके बच्चे ना हो तो, जो कि बहुत गलत बात है, ऐसा पॉल कहते हैं। हर किसी की अपनी जिंदगी है, फिर चाहे वो मर्द हो या औरत, उन्हें ये निर्णय लेने का पूरा अधिकार होना चाहिए कि उन्हें बच्चे चाहिए या नहीं चाहिए। समाज को इस बात के लिए दबाव डालना बंद करना चाहिए, क्योंकि इस सामाजिक दबाव के कारण ही वो लोग अपने आप को कम समझकर दुखी रहते हैं, जबकि उनकी जिंदगी में वो बड़े खुश और सफल क्यों न हो। अगली बात वो बताते हैं कि आज के दौर में हर कोई फिट और सुंदर दिखना चाहता है और समाज भी इन बातों को ज्यादा महत्व देता है। हर एक इश्तिहार में यही बातें लोगों के दिल पर, दिमाग पर हैमर की जाती है, बार-बार बताई जाती है कि आपको फिट और सुंदर होना ही है, जरूरी है। बात तो ठीक है, लेकिन जब वो एक प्रेशर यानी दबाव बन जाती है ना, तो लोग बिना सोचे समझे फिटनेस के लिए हर तरीके अपनाने लगते हैं और अपने सुखी जीवन को दुखी बना देते हैं। अपनी कैपेसिटी यानी क्षमता के मुताबिक ही वर्कआउट करना, व्यायाम करना, कसरत करना तो ठीक है, लेकिन सिर्फ फिट दिखने के लिए अपने आप को जरूरत से ज्यादा कष्ट देना और अपने वजन को, व्यक्तित्व को, पर्सनालिटी को लेकर दुखी होना हमारे लिए और कई तरह के फिजिकल, मेंटल, इमोशनल समस्याओं को लेकर आता है। इसीलिए पॉल का कहना है कि उस गलत मान्यताओं की हर किसी को फिट और स्लिम और सुंदर दिखना जरूरी है, हमें ही तोड़ना होगा उन सारी मान्यताओं को, ताकि जो ये ना कर पाए वो भी खुशी से जी सके। क्योंकि पॉल कहते हैं कि जैसे सबकी सफलता की, रिलेशनशिप की, अमीरी की जरूरत अलग-अलग होती है, वैसे ही फिटनेस को, का भी वही फंडा है कि हर किसी की अलग जरूरत है।
हर किसी को चार घंटे का वर्कआउट करना या डाइट करना ये सामाजिक दबाव है और ये हर किसी के लिए पॉसिबल भी नहीं है। सच्चाई या हकीकत ऐसा नहीं हो सकता। इसीलिए वो कहते हैं कि हमें ये मिथ तोड़ना होगा कि फिट या सुंदर लगना सबके लिए ज़रूरी है। हम जैसे हैं वैसे अपने आप को अगर हम स्वीकार करते हैं, हमारा एक्सेप्टेंस अपने लिए बढ़ाते हैं, तो अपने आप हमारी खुशी की लेवल भी बढ़ने लगती है। इसे अच्छे से समझने के लिए हमें अपने सेल्फ इमेज के बारे में जानने की ज़रूरत है, जो कि साइको साइबरनेटिक्स की किताब में बहुत अच्छे से लिखा गया है, जिस जिसका वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड किया है और लिंक नीचे दी है। इसीलिए पॉल कहता है कि हमारा मोटा या पतला होना, इस पर ना तो हमारी health डिपेंड होती है, ना ही हमारी खुशी। इसीलिए हमें ये गलतफहमी हमारे दिमाग से हटानी चाहिए कि अगर हम शेप और साइज में है या पतले हैं तो ही हम खुश रह पाएंगे, क्योंकि अमीरी, शादी, सफलता जैसे ही स्वास्थ्य यानी health कोई खुशी का क्राइटेरिया नहीं हो सकता। आप इसके बावजूद भी खुश रह सकते हैं, ऐसे पॉल का कहना है। वो कहते हैं कि हमारी हर चॉइस पर समाज का इतना दबाव होता है कि हम सिर्फ कहते हैं कि हमें फ्री will है, हम जो चाहे कर सकते हैं, लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं होता है। और इसीलिए वो कहते हैं कि मेरे पास फ्री will है। इस मिथ को, इस झूठ को दूर रहकर जो भी अनुभवों से हम जिंदगी में गुजरते हैं उन्हें पॉजिटिवली लेना, उनके प्रति पॉजिटिव नजरिया रखना ही हमारे खुशी को बढ़ाता है। इसे समझने के लिए हमें अपने अवेयरनेस यानी जागरूकता को बढ़ाना जरूरी है। सिर्फ समाज या लोग जिसे खुशी मानते हैं वही खुशी का क्राइटेरिया है, ये गलतफहमी दूर हटाकर हमें ये जानना और समझना जरूरी है कि मुझे कौन सी बात अच्छी लगती है, मुझे किस बात से खुशी होती है, मैं दिल से किस बात को करना चाहती हूँ। क्योंकि औरों की बातें मानकर हम सफल तो हो सकते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं कि वो बात, वो सफलता हमें खुशी भी दे। इसीलिए ये सोचना और समझना बहुत ज़रूरी है कि हमारी खुशी सच में किस में है। दुनिया के चकाचौंध में खोकर और औरों की खुशी को ही खुशी का क्राइटेरिया मानकर हम कभी खुश नहीं हो सकते। इसके लिए हमारी अवेयरनेस को बढ़ाना, हमारी खुद के बारे में सूझबूझ और समझ को बढ़ाना बहुत ज़रूरी है, और तभी हम सही तरीके से पहचान सकते हैं कि हमारी खुशी किस में है। और फिर paisa, सफलता, शादी, फिटनेस की जकड़ से मुक्त होकर, समाज के दबाव से, सोशल प्रेशर से मुक्त होकर हम सच में अपनी खुशी की ओर बढ़ने की कोशिश करने लगते हैं। तो चलिए दोस्तों, इन सारी जो सामाजिक दबाव की बातें हैं, जो हमें लगता है या समाज ने हमें बताया है कि यही खुशी की बातें हैं। आपके पास बहुत सारे पैसे हो, सफलता हो, आपकी शादी हो गई हो, आपके बच्चे हो और आप फिट हो, आप सुंदर दिखते हो तो ही आप खुश रह सकते हैं। इन सारी गलत मान्यताओं से बाहर निकलकर हम जैसे हैं और हमें क्या अच्छा है और हमें क्या अच्छा लगता है, ये ढूंढना, इसके ऊपर काम करना और हम जैसे हैं वैसे अपने आप को स्वीकार करना, यही पॉल हमें कहना चाहते हैं, ताकि हमारी खुशी की लेवल, हमारा स्तर खुशी का बढ़ता जाए और हम और अच्छे से अपनी ज़िंदगी को जी सके। तो चलिए दोस्तों, आज से ही हम इस पर सोचना, समझना और काम करना शुरू करते हैं ताकि हम अपनी ज़िंदगी को और खुशनुमा बना सकें। और हमेशा की तरह अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो अपने नियर एंड डियर वन के साथ शेयर कीजिए, इसे लाइक कीजिए और अगर आप कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। मुझे आपकी कमेंट्स के जवाब देने में बड़ी खुशी होती है। धन्यवाद।